हेलो प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल RATHORE CLASSES में। आज के इस वीडियो में हम कक्षा 9 की गणित की उपचारात्मक शिक्षण कार्यपुस्तिका का कार्यपत्रक 9 पढ़ेंगे और इसमें दिए गए प्रश्नों को हल करेंगे। आइए शुरुआत करते हैं कार्यपत्रक 9। इसकी विषय वस्तु वही है बहुपद जो पिछले कार्यपत्रक में थी, और इसका जो अधिगम बिंदु है वो है अभाज्य गुणनखंड, अखंडनीय गुणनखंड, सर्वसंभव गुणनखंड और सार्वगुणनखंड। और इसका जो संदर्भ है वो कक्षा 6 का अध्याय 3 पृष्ठ संख्या 62-63 और कक्षा 8 का अध्याय 14 के पृष्ठ संख्या 223 से है। ठीक है, शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न दिया गया है इसमें खंड ए व खंड बी का मिलान कीजिए। इसमें पहले दे रखा है 30 के अभाज्य गुणनखंड, तो 30 के अभाज्य गुणनखंड दो इंटू तीन इंटू पाँच होते हैं, तो इसका उत्तर हो जाएगा, इससे मिलान कर लेंगे सी से, दो इंटू तीन इंटू पाँच। फिर ये कह रहा है 20 के सर्वसंभव गुणनखंड, 20 के सर्वसंभव गुणनखंड होते हैं एक, एक का भी भाग 20 में जाता है, 2 का भी जाता है, 4 का जाता है, 5 का जाता है, 10 का जाता है और 20 का जाता है। तो सर्वसंभव गुणनखंड हो गए इसके 1 2 4 5 10 और 20, यानी कि इससे मिलान कर लेंगे डी ई से। फिर तीसरे में कह रहा है 14 व 21 का सर्व गुणनखंड, यानी कि ऐसा गुणनखंड जिसका भाग 14 में भी जाता है और 21 में भी जाता है, तो वो सात है, हमें पता है। तो किससे मिलान करना है इसको, ए से मिलान करना है। वैसे ही आठ एक्स स्क्वायर वाई व सोलह एक्स वाई स्क्वायर का सर्व गुणनखंड, इसमें भी सर्व गुणनखंड पूछ रहा है, तो 8 का भाग 8 में भी जाता है, 16 में भी जाता है। इसके अलावा एक्स का भाग एक्स में भी जाएगा, एक्स स्क्वायर में भी जाएगा, और वाई का भाग भी वाई में भी जाएगा और वाई स्क्वायर में भी जाएगा। इसलिए सर्व गुणनखंड क्या हो जाएगा, एक्स आठ एक्स वाई। ये किससे मिलान हो रहा है, डी से, यहीं पर। फिर पांचों में कह रहा है छः एक्स वाई स्क्वायर के अखंडनीय गुण, अखंडनीय गुणनखंड, अखंडनीय गुणनखंड लास्ट में बी बचा है, दो इंटू तीन into x into y into y. दूसरे प्रश्न में ये कह रहा है संख्याओं का गुणनखंड सदैव होता है। संख्याओं का गुणनखंड स्वयं संख्या भी होती है, एक भी होता है। तो यहाँ पर ए में लिख रखा है स्वयं संख्या, ब में एक, स में लिख रखा है एक एवं स्वयं संख्या दोनों, तो ये सभी हो गए, इसका उत्तर हो जाएगा सभी। फिर तीसरे में ये कह रहा है कि प्रत्येक संख्या के कम से कम कितने गुणनखंड होते हैं, प्रत्येक संख्या के कम से कम 3 गुणनखंड होते हैं। फिर चौथा कह रहा है उभयनिष्ठ गुणनखंड का दूसरा नाम है, उभयनिष्ठ गुणनखंड का जो दूसरा नाम है सार्वगुणनखंड होता है। फिर पांचवें में ये पूछ रहा है बारह एक्स तथा अड़तालीस में सार्वगुणनखंड है, 12 का भाग 48 में भी जाता है और बारह एक्स में भी जाता है, तो इसका सार्वगुणनखंड गुणनखंड क्या हो जाएगा, 12 हो जाएगा, इसका उत्तर हो जाएगा ब।
आगे ये कह रहा है कि एक क्रिकेट मैच में खिलाड़ियों द्वारा बनाए गए रनों के स्कोर कार्ड को देखकर प्रश्न संख्या छः से नौ तक के उत्तर दीजिए। ये स्कोर कार्ड दे रखा है, ये देखना है हमें कि शिखर धवन ने बत्तीस रन बनाए, रोहित शर्मा ने सोलह रन बनाए, विराट कोहली ने चौबीस रन बनाए और हार्दिक पंड्या ने चालीस रन बनाए और महेंद्र सिंह धोनी ने बीस रन बनाए। अब हमें उत्तर देना है। पहला प्रश्न है, यानी कि इसका पहला प्रश्न है कि शिखर धवन व रोहित शर्मा के रनों का सर्व गुणनखंड ज्ञात कीजिए। शिखर धवन के रन है बत्तीस और रोहित शर्मा के जो रन है वो है सोलह। बत्तीस और सोलह, इनमें सर्व गुणनखंड यानी दोनों में ऐसी ऐसा गुणनखंड जिसका भाग दोनों में जाना चाहिए, तो सोलह का भाग दोनों में जा रहा है तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, सोलह हो जाएगा। फिर ये पूछ रहा है कि महेंद्र सिंह धोनी के रनों के सर्वसंभव गुणनखंड, तो महेंद्र सिंह धोनी ने कितने रन बनाए, बीस रन बनाए, तो बीस में किस किस का भाग जाता है, एक का जाता है, दो का जाता है, चार का, पाँच का, दस का और बीस का जाता है। तो इसके सर्वसंभव गुणनखंड क्या हो जाएंगे, एक, दो, चार, पाँच, दस और बीस। वैसे ही अगले में पूछ रहा है ये ऐसे खिलाड़ियों का नाम बताइए जिनके रनों का सारा गुणनखंड बीस है। तो ऐसे जो खिलाड़ी हैं वो एक तो हार्दिक पंड्या है और एक महेंद्र सिंह धोनी है। फिर नवे में पूछ रहा है ये हार्दिक पंड्या द्वारा बनाए गए रनों के अभाज्य गुणनखंड लिखिए। तो इसके अभाज्य गुणनखंड मैंने निकाल लिए हैं, इसके अभाज्य गुणनखंड है दो इंटू दो इंटू दो इंटू पाँच। इस प्रकार हमारा ये कार्यपत्रक नौ पूरा हो गया है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो और वीडियो में जो प्रश्नों के हल समझाए गए हैं वो समझ में आए हों तो एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए और वीडियो को शेयर भी कर दीजिए ताकि दूसरे भी इसका लाभ उठा सकें। और अभी तक आप इस चैनल पर नए हैं तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी हिट कर दें ताकि लेटेस्ट आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप उसका लाभ उठा सकें।